हे गाइस welcome और welcome back to Naughty Stitches. आज के इस वीडियो में हम बनाएँगे डोरी का इस्तेमाल करके कटवर्क एम्ब्रॉयडरी का एक सुंदर सा डिज़ाइन। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कागज़ का एक टुकड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई मैंने दो इंच और लंबाई 2.5 इंच ली है। अब इसके ऊपर हमें एक पेटल की शेप बनानी है। तो मैंने इस तरह से हार्ट शेप पेटल यहाँ पर बना ली है और अब इसे हम काट देंगे। अब यहाँ पर मैंने प्लेन पेपर की एक पट्टी काटी है, जिसकी चौड़ाई है तीन इंच और लंबाई मैंने चौदह इंच ली है। इसे मैंने बीच में से इस तरह फोल्ड कर लिया और सेंटर मार्क कर लेंगे हम इसका। अब ये जो हमने पेटल की शेप काटी थी, इसे बिल्कुल सेंटर में रख के इस तरह से ट्रेस करेंगे। अब इसी पेटल को हम इसके साइड में भी ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। एक हाफ फ्लावर जैसी शेप हमारे पास यहाँ पर बन जाएगी। बिल्कुल इसी के साथ हम एक और शेप ड्रॉ करेंगे। मैंने फ्लावर्स के बीच में गैप नहीं रखा है, बिल्कुल साथ साथ मैंने इन पत्तियों को रख के ड्रॉ किया है। ये देखिए, तो इस तरह से हम फूलों को बिल्कुल साथ साथ जोड़कर ड्रॉ करेंगे ताकि इसके ऊपर डोरी चलाना आसान हो जाए। ये देखिए, यहाँ पर मैंने तीन हाफ फ्लावर्स ड्रॉ किए हैं इस तरह। अब ये मैंने ऑर्गेन्जा का फैब्रिक लिया है और इस कागज़ के साइज़ का ही हम ये फैब्रिक काट लेंगे। आप चाहें तो नेट का कपड़ा भी ले सकते हैं ऑर्गेन्जा के कपड़े की जगह। अब इस कागज़ के ऊपर हम ऑर्गेन्जा के कपड़े को इस तरीके से सिल देंगे चारों तरफ। तो इस तरह से कपड़े को अच्छे से कागज़ के साथ अटैच करने के बाद हम इसके ऊपर डोरी लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं ये रेडीमेड डोरी इस्तेमाल कर रही हूँ इसके ऊपर लगाने के लिए। आप चाहे तो हाथ की बनी हुई डोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो हमने डिज़ाइन ड्रॉ किया था उसके ऊपर हम डोरी को इस तरीके से सिल देंगे। मेरी मशीन में यहाँ पर इस तरह का एक टूल लगा हुआ है जिसके बीच में से मैं इस डोरी को गुजार लूँगी। अगर आपकी मशीन में इस तरह का टूल नहीं लगा हुआ है तो आप यहाँ पर एक पिन भी लगा सकते हैं और उसके बीच में से डोरी गुजार सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत आसानी से घूम घूम कर डोरी लग जाती है। अगर आपको ये डिज़ाइन डोरी से नहीं बनाना है तो आप ऊन का इस्तेमाल करके भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमें डोरी को बिना काटे ही घुमाते जाना है।
पैटर्न के ऊपर। ये देखिए, मैंने यहाँ पर हार्ट शेप पेटल्स बनाई हैं इन फूलों की। आप चाहें तो सिंपल गोल या थोड़ी लंबी पत्तियाँ भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सभी पत्तियों के ऊपर से डोरी को घुमा घुमा कर अटैच कर लिया है। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये डोरी इसके ऊपर अटैच हो गई है। अब हम एक्स्ट्रा डोरी को काट देंगे। अब इन फ्लावर्स के बीच में अटैच करने के लिए मैंने इस तरह की एक लेस ली है, जिसके ऊपर छोटे छोटे हाफ़ सर्कल्स बने हुए हैं। तो फ्लावर के बिल्कुल बीच में हम इस हाफ़ सर्कल को रखेंगे इस तरह से और सिलाई लगाकर अच्छे से अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल मजबूती से सिलाई लगाकर इसको अच्छे से अटैच कर लेंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर मैंने एक सोल्डरिंग आयरन ली है जो कि आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाएगी। आप चाहे तो इसे ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। अब इस आयरन को हम गरम करेंगे और डोरी के साथ साथ इस तरह इसे घुमा देंगे, जिससे कि ऑर्गेन्जा का कपड़ा जल जाएगा और कट जाएगा। इस तरह से ऑर्गेन्जा का कपड़ा मेल्ट हो जाएगा और उसकी एजेस बिल्कुल सील हो जाएँगी, जिससे कि एक्स्ट्रा धागे भी नहीं निकलेंगे। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को भी निकाल देंगे और नीचे जो हमने कागज़ अटैच किया था, उसे भी हम निकाल देंगे। तो ये देखिए कितनी आसानी से ये कागज़ और एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है और कटवर्क वाला हमारा ये पैटर्न बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, अब इसके नीचे से भी हम कागज़ को निकाल देंगे इस तरह। ये देखिए, बहुत ही आसानी से नीचे वाला कागज़ भी निकल गया है और सुंदर सा कटवर्क वाला पैटर्न हमारे पास बनकर तैयार हो गया है। अब स्लीव्स के कपड़े की राइट साइड पर इस बॉर्डर को उल्टा करके रखेंगे। इस बॉर्डर को हमें किनारे से तकरीबन एक इंच दूरी पर रखना है और इस तरह से सिल देना है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे, जिससे कि इसके पिछली तरफ़ भी फिनिशिंग आएगी। अब इसको इस तरह से सीधा करेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाएँगे और ये देखिए, डिज़ाइन हमारा ये बनकर तैयार हो चुका है। इस डिज़ाइन को आप अपने कमीज़ के दामन, ट्राउज़र के पौंचे या बाजू पर बना सकते हैं। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के रेगुलर अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.